हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल प्रेगनेंसी नौलिज हेल्प फ्रेंट्स आज हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी में कोरोना वाइरस से कैसे बचें आप सभी जानते होंगे कि कोरोना वाइरस ने दुनिया भर में कैसी तवाई मचा रखी है और अभी भी कहा जारी है करोना वाइरस का सबसे जादा खत्रा बच्चों बुजर्गों और प्रेगनेंट महलाओं को है प्रेगनेंसी में करोना वाइरस का खत्रा इसलिए हो सकता है क्योंकि प्रेगनेंसी में युम्यूनिटी सिस्टम अन्य लोगों के मुकावले जादा कमजोर और जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान जादा से जादा बार हातों को साबुन से दोएं या फिर हातों को सैनाटाइज करें कुछ भी खाने या चेहरे को छूने से पहले हातों को साबुन से जरूर दोएं आपस में कम से कम दो गज की दूरी बनाए रखें फ्रेंट्स प्रेगनेंसी में आपको इससे बहुत ही सचेत रहना चाहिए छींकते या खासते बक्त टिशू का इस्तमाल करें और इस्तमाल किये गए टिशू को ढखकन दार डिब्बे में ही डालें और उसके बाद साबुन से हाथ धोएं या हाथों को सेनाटाइस करें और दूसरों से दूरी बनाए रखें अगर आप टेगनेंट हैं और खाना बनाती हैं तो हर एक काम करने से पहले हाथों को अच्छी तरह वाश करें फ्रेंट्स खाना बनाने से पहले कुछ जरूरी बातें याद रखें सबजीयों को गरम पानी या उसमें फिटकरी डालकर सबजीयों को अच्छी से धो लें उसके बाद ही इस्तमाल करें फ्रेंट्स अगर कोरोना वाइरस से कोई विव्यक्ति ग्रस्त या पीडित है तो उसके संपर्ग में बिल्कुल भी ना आएं प्रेगनेंसी के दोरान ऐसी इस्तिती में घर से बाहर ना निकलें यही आपके लिए और आपके वेवी के लिए सेफ है दोस्तों या किसी भी रिष्टेदारों से ना मिलें मिलने के बज़ाए आप फोन पे बात कर लें तो ज़्यादा अच्छा है प्रेगनेंसी के दोरान इस बाहरे से लढ़ने के लिए किसी भी चीज को छूने से पहले हाथों को सेनाटाइज करें बारवार्ज यूज में आने वाली चीज़ें जैसे टीबी, रिमोट, फोन, चार्जर आदी ऐसी कई चीज़ें हैं फ्रेंड्स जो ज़ादा यूज करते हैं तो आप उन्हें किसी अच्छे कपड़े से से सेनाटाइज लगा लें और ताकि उस सेनाटाइज से साफ कर लें ताकि कोई वी जम्स ना रहें कोई और भीडवाले इस्तानों पर जाने से बचें अगर हो सके तो फ्रेंड्स प्रेग्नेंसी के दौरान घर से बाहर ना निकलें तो फ्रेंड्स ये ये थी कुछ जानकारी जिसका अच्छे से पालन करने पर प्रेग्नेंसी के दौरान आपको और आपके होने वाले बच्चे को करोना वाइरस से बचा सकती है मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सस्क्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर बॉचिंग